मंसा राम राम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SM STUDY GURU पर। जीडीएस भर्ती 2022 के बारे में बात करेंगे। 38,926 बड़ी वैकेंसी है और इसका फॉर्म कैसे भरना है, हर एक चीज़, चाहे वो जॉब प्रोफाइल को लेकर बात हो, चाहे सैलरी को लेकर बात हो, चाहे आपके पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर बात हो, हर एक चीज़ अच्छे से हम जो है चैनल पर आपको बताते हैं। और चैनल पे जो है जीडीएस भर्ती से रिलेटेड जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं लगातार आपको जो है प्रोवाइड हो रही हैं। उसी क्रम में जो है कैंडिडेट के सबसे ज़्यादा जो डाउट आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि इसमें एलिजिबिलिटी का क्या चक्कर है, यानी कि जो लोकल लैंग्वेज का चक्कर यहाँ पे फंस रहा है उसमें जो है क्या होना चाहिए। इसके लिए हम आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहते हैं। यहाँ पे अभी हम पूरा नोटिफिकेशन आपको अच्छे से दिखाएंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे बताएंगे कि टेंथ में अगर कई कैंडिडेट के मैसेज आ रहे हैं कि सर इंग्लिश में हम फेल हैं, मैथ में फेल हैं, तो क्या सर हम फॉर्म भर सकते हैं, और जो है लोकल लैंग्वेज का क्या चक्कर है, यानी कि अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो क्या आप आंध्र प्रदेश से फॉर्म भर सकते हैं। ऐसे जो है हज़ारों कमेंट जो है आ चुके हैं। और खास बात यह है कि यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस आपको कैसे भरनी है, किस पोस्ट को सबसे ऊपर जो है रखना है फॉर्म भरते समय, यानी कि कंप्लीट चर्चा करने वाले हैं। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए, जिससे कि जो बच्चे इस फॉर्म को भरना चाहते हैं उनके साथ जो है सही जानकारी साझा हो पाए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस की बात करें तो आपको जो जॉब प्रोफाइल का वीडियो दिया जा चुका है उसको आप देख लें, जिससे कि हर एक जानकारी आपको पता चल पाए कि आखिर में काम क्या करना है। अगर हम बात करें ब्रांच पोस्ट मास्टर की, यानी कि बीपीएम की, तो ये पोस्ट सबसे अच्छी है और यहाँ पे सैलरी का जो है क्राइटेरिया 12,000 की श्रेणी में रखा गया है और ये कोई फिक्स सैलरी नहीं है। आपको जब आप वहाँ पे जॉब प्रोफाइल वाला वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे जो सैलरी बताई गई है वो एकदम एग्जैक्ट सैलरी होगी, यानी कि 12,000 रुपये तो आपको मिलने मिलने हैं, साथ में अलाउंस क्या मिलेंगे और जो टीए डीए का चक्कर है सब कुछ वहाँ पे जो है क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें कि जो पोस्ट दी गई है यहाँ पे एबीपीएम, यानी कि असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, जिस प्रेफरेंस की अगर यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले आपको जो है बीपीएम भरना है, उसके बाद एबीपीएम भरना है और इसके बाद डाक सेवक का जो है भरना है, क्योंकि डाक सेवक का काम थोड़ा कहीं ना कहीं अदर जो है पोस्ट हैं उनसे जो है टफ है। तो इस बात को भी आप जो है फॉर्म भरते समय ध्यान में रखें कि डाक सेवक का जो है प्रेफरेंस आप लास्ट में दें। यदि आपका परसेंटेज, देखिए आपका परसेंटेज अगर कम है तो आप जो है डाक सेवक को ऊपर भी रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे उसी हिसाब से कंसीडर किया जाएगा जिस हिसाब से आप जो है प्रेफरेंस फिलअप करेंगे। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। ये छोटी-छोटी बातें चैनल पर सिर्फ और सिर्फ SM STUDY GURU पर आपको बताई जाती हैं, तो आप जो है इसको बनाए रखें। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो है आप उत्तर प्रदेश के हैं तो क्या आप अदर जगह से फॉर्म भर सकते हैं, इसका जो है क्या मानक रखा गया है, उससे पहले हमको जानना होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया।
सबसे पहले जो वीडियो बनाया गया था उसमें यही सब बताया गया था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, लेकिन कई लोग वहां पे समझ नहीं पाए। तो सबसे पहले यहां पे अगर उम्र की बात करें तो उम्र मिनिमम आपकी जो है 18 वर्ष होनी चाहिए और ये उम्र जो है आपकी कंसीडर की जाएगी। यहाँ पे बात करें तो जो लास्ट डेट है उससे पहले होनी चाहिए, यानी कि 5 जून 2022 तक आपकी जो है उम्र मिनिमम 18 वर्ष होनी ही चाहिए, तभी आप फॉर्म के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। अगर मैक्सिमम एज की बात की जाए तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है एज दे दी गई है, यानी कि 40 ईयर, 40 ईयर जो है दे दिया गया है। सपोज that अगर कोई 40 ईयर का पर्सन होगा तो मैं मानता हूं कि उसका परसेंटेज कहीं ना कहीं कम होगा, क्योंकि जो नए बच्चे जो निकल के आ रहे हैं हाई स्कूल में उनके जो है नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट, बानबे परसेंट, अट्ठानबे परसेंट तक का जो है स्कोर देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ये लोग जो है बाहर हो जाएंगे वैसे ही। तो इस बात को आपको समझना होगा। यहाँ पे मैक्सिमम एज बहुत ज़्यादा दे दी गई है। अगर यहाँ पे रिजर्वेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं एस सी एस टी के लिए 45 वर्ष यानी कि 5 वर्ष का रिलैक्सेशन रहेगा और यहाँ पे ओबीसी के लिए 3 वर्ष यानी कि 43 वर्ष का कोई पर्सन है तो फॉर्म को भर दिया जाए, मतलब भर सकता है। अगर यहीं पे बात करें कि एक्सपीरियंस, कई लोग यहाँ पे बात करेंगे कि जो पहले से एडहॉक पे हैं, जो पोस्ट मास्टर हैं या फिर कोई ऐसा जो है वर्किंग है पहले से, तो उसको यहाँ पे कुछ दिया जाएगा रिलैक्सेशन। तो यहाँ पे सीधे मेंशन कर दिया गया है कि किसी भी अनुभव के आधार पर, अनुभव के आधार पर कुछ भी यहाँ पे मिलने वाला नहीं है। यानी कि अगर आप सिंपल सा हाई स्कूल पास हैं, आपके जो है सबसे ज़्यादा मार्क हैं आपके डिवीज़न में, तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे श्योर हो जाएगा। और मैंने जो है बता दिया है, इससे पहले जो वीडियो मिला है उसमें बता दिया है कि मेरिट कितनी होनी चाहिए। कई लोगों के मैसेज आ रहे थे कि 70% है, 80% है, तो उनको फॉर्म भरना चाहिए या फिर नहीं भरना चाहिए। तो सबसे पहले इस फॉर्म को भरने से पहले आपके अंदर एक पॉजिटिविटी होनी चाहिए कि मुझे फॉर्म को भरना ही है, भरना है, चाहे मेरा सिलेक्शन हो या फिर ना हो। नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें जो मेन मुद्दा है यहाँ पे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का, इसमें कई लोग जो है लोकल लैंग्वेज को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं। तो यहाँ पे आप एक बात समझ लीजिए कि सबसे पहले आपका जो है टेंथ यानी कि हाई स्कूल अगर आप पास हैं और आपके उसमें मैथ और इंग्लिश, मैथ और इंग्लिश यानी कि इसमें पास होना चाहिए। कई लोग कह रहे हैं कि हम इस सब्जेक्ट में फेल हैं तो फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप यहाँ पे मैथ और इंग्लिश में पास होंगे तभी आप जो है मार्कशीट आपकी पास की होगी। तो इस बात को भी समझ सकते हैं। टेंथ में मैथ और इंग्लिश कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में है, चाहे आप स्टेट गवर्नमेंट के किसी भी स्कूल से पास हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी भी स्कूल से पास, पास हैं, यानी कि मान्यता प्राप्त स्कूल से टेंथ आपने पास किया है, मैथ और इंग्लिश कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में आपके मार्कशीट पे लिखा है, तो आप फॉर्म को भर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे जो लोकल लैंग्वेज का चक्कर दिया गया है इसको हम एक बार आपको अच्छे से बता देते हैं। देखिए लिखा है सीधे compulsory knowledge of local language. Suppose that आप उत्तर प्रदेश के हैं और आपने आंध्र प्रदेश से फॉर्म भर दिया तो आपको वहाँ पे तेलुगु आनी चाहिए, लेकिन आप अगर उत्तर प्रदेश के हैं तो आपकी मार्कशीट में हो सकता है आपने यूपी बोर्ड से पास किया हो तो वहाँ पे हिंदी लिखा होगा, आपके उसमें तेलुगु नहीं लिखा होगा। तो यहाँ पे इस बात को समझना होगा, आप वहाँ पे जा करके कैसे सर्वाइव करेंगे, तो सीधे सीधे आप वहाँ से बाहर हो जाते हैं। जो यहाँ पे नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि the candidate should have studied the local language, name of language at least up to tenth standard, यानी कि टेंथ स्टैंडर्ड तक आपने लोकल लैंग्वेज को पढ़ा हो तभी आप फॉर्म में जो है फॉर्म को भर पाएंगे उस राज्य से। तो इस बात को आपको समझना होगा। तो यहाँ पे हम एक बार लोकल लैंग्वेज का पूरा लिस्ट दिखा देते हैं, साथ में वैकेंसी का डिटेल भी वहाँ पे दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 35 राज्य यानी कि टोटल यहाँ पे केंद्र शासित और जितने भी राज्य हैं सभी को लेकर यहाँ पे दे दिया गया है कि कौन सा सर्किल है और लोकल लैंग्वेज का नेम भी दिया गया है। सपोज that आप आंध्र प्रदेश से अगर भरते हैं तो आपके जो है तेलुगु की नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, तभी आप जो है यहाँ से भर पाएंगे। अगर यहाँ पे टोटल अगर बात करें असम, असम पे यहाँ पे चार जो है सर्कल दिए गए हैं, तो इन चारों सर्कल का क्या चक्कर है, देखिए हर अलग-अलग क्षेत्र में क्षेत्रीय भाषा का जो है बोलबाला है। जैसे अगर हम बात करें कि असम में तो एक में दिया गया है असमी और एक दे-, में दिया गया है असोमिया, और दूसरा जो असम का सर्कल लिखा हुआ है उसमें बंगाली और बांग्ला दिया गया है। यानी कि एक क्षेत्र में बांग्ला जो है बोली जाती है, तो अगर उस क्षेत्र से आप उस डिवीजन को सिलेक्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको बांग्ला आनी चाहिए। ऐसे यहाँ पे बोडो दिया गया है असम के लिए। असम ही एक ऐसा राज्य है यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसमें चार जो है डिवीजन यहाँ पे किए गए हैं। तो इस बात को समझना होगा। यहीं पे हिंदी और इंग्लिश भी लिखा गया है। एक ऐसा डिवीजन है जहां पे अगर आप हिंदी भी जानते हैं और असम राज्य से फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप आसानी से फॉर्म को भर पाएंगे। नेक्स्ट अगर यहाँ पे टोटल बात करें तो पूरे 35 राज्यों में से 15 राज्य ऐसे हैं जिसमें जो है मांगा गया है हिंदी। अगर आप हिंदी जानते हैं तो इसमें से फॉर्म को भर सकते हैं। मेन बात यहाँ पे अगर बात करें कि मेरिट सबसे ज़्यादा कहाँ पे जाती है तो आपको पता है कि उत्तर प्रदेश और बिहार एक दो ऐसे राज्य हैं जहाँ पे मेरिट बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। यहीं पे अगर गुजरात की बात करें, हरियाणा की बात करें, झारखंड की बात करें तो यहाँ पे मेरिट कम जाती है, उसकी अपेक्षा यहाँ पे वैकेंसी भी कम है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्यारह सौ नवासी वैकेंसी है और वहीं पे तमिलनाडु की बात करें तो यहाँ पे तमिल भाषा मांगा गया है और 2014 पोस्ट हैं। तो अगर आपको तमिल आती है तो आपको फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है। अगर हिंदी आती है तो आप जो है इन पंद्रह राज्यों में से किसी भी राज्य का चुनाव कर सकते हैं और वहाँ से फॉर्म को भर सकते हैं। आप एक डिवीजन पे जो है एक ही फॉर्म भर सकते हैं, ऐसा जो है नोटिफिकेशन में दिया गया है। बाकी अगर कोई सूचना होती है, आपका कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम उसको कवर करने की पूर्ण कोशिश करेंगे। लगातार आप जुड़े रहिए। अगर आप डाक सेवक यानी कि जीडीएस का फॉर्म भर रहे हैं तो SM STUDY GURU के साथ जुड़ना बहुत अनिवार्य है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.